नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Golden India की इस प्रेस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं क्या है बड़ी खबरें आज मुख्य समाचार की जो निकल कर आ रही है। लेकिन इससे पहले आपसे छोटी सी विनती है कि इस वीडियो को लाइक करने के साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सबसे पहले काम की खबरों की जानकारी और अपडेट मिल सकेगी। ओके तो आज की पहली खबर है, आधार अपडेट करवाना हुआ महंगा, पच्चीस की जगह लगेंगे पचास रुपए। जी हाँ दोस्तों, आधार केंद्र पर अब कोई भी व्यक्ति अपने आधार कार्ड में जन्म तिथि, नाम, जेंडर में बार बार परिवर्तन नहीं करा सकेगा। जन्म तिथि, जेंडर में एक बार और नाम में दो बार अपडेट हो सकेंगे और यह व्यवस्था एक अप्रैल से सभी आधार सेंटरों पर लागू कर दी गई है। और हाँ दोस्तों, अब आधार कार्ड में अपडेट करने के लिए पच्चीस रुपये की जगह पचास रुपये का चार्ज लगेगा और इस पचास रुपये में से चार रुपये वेरीफायर के होंगे, दस रुपये ई गवर्नेंस सोसाइटी के और छत्तीस रुपये ऑपरेटर के खाते में जाएंगे। तो इस तरह से अब आधार कार्ड में अपडेट करवाना दोगुना हो गया है। ओके तो अगली खबर है, आपके पास है एलआईसी की पॉलिसी, घर बैठे मिलेगा लोन, नहीं काटने होंगे बैंकों के चक्कर। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास भी भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी की पॉलिसी है और अचानक से पैसों की जरूरत पड़ती है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। एलआईसी आपकी यह जरूरत पूरी कर सकती है, यानी कि आप ऑनलाइन ही घर बैठे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको तुरंत लोन मिल जाएगा। एलआईसी से लोन प्राप्त करने के लिए आपको W W W dot L I C India dot in की वेबसाइट पर लॉगिन करना होगा। अगली खबर है, गलत वोट डल जाने से परेशान युवक ने उठाया हैरानी। जी हाँ दोस्तों, बसपा के समर्थक युवक ने ईवीएम में गलत बटन दबाने के बाद ऐसा प्रायश्चित किया कि सुनकर रोंगटे खड़े हो जाएंगे। शिकारपुर क्षेत्र में एक युवक पवन कुमार ने गलती से ईवीएम में बसपा की जगह पर भाजपा का बटन दबा दिया। गलत वोट डल जाने के बाद क्षुब्ध युवक ने अपनी उंगली ही गंडा से काट डाली। घायल युवक का अस्पताल में उपचार कराया गया। अगली खबर है, कुछ घंटों में अकाउंट में आ जाएगा पीएफ का पैसा, ईपीएफओ की बड़ी तैयारी। अगर आप भी अपने पब्लिक प्रोविडेंट फंड पीपीएफ को निकालना चाहते हैं तो इसके लिए आपको पीएफ ऑफिस के चक्कर नहीं काटने होंगे, आपका काम आसानी से हो जाएगा। दरअसल ईपीएफओ की तरफ से ऑनलाइन क्लेम सेटलमेंट सुविधा शुरू करने की तैयारी की जा रही है। अगर आप भी अपने पीएफ फंड एडवांस या पूरा पैसा निकालना चाहते हैं तो घर बैठे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। पहले लोग नौकरी बदलने के वक्त अपना फंड ट्रांसफर करा लेते थे, लेकिन पिछले कुछ सालों से ईपीएफओ के रिकॉर्ड निकासी के लिए ज़्यादा आवेदन देखने को मिले हैं। यही वजह है कि निकासी की प्रक्रिया को और भी आसान किया गया है। तो अगर आप भी अपने पीएफ का पैसा निकालना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट पर संपर्क कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और हाँ दोस्तों, अगर आपका भी कोई बैंक से जुड़ा हुआ काम है तो ध्यान दीजिए कि आज शुक्रवार को यानी कि उन्नीस अप्रैल को गुड फ्राइडे होने की वजह से बैंकों की छुट्टी रहेगी, तो ऐसे में आपका बैंक का काम नहीं पूरा हो पाएगा। अगली न्यूज़ है, ये है देश का पहला स्पीकर वाला हेलमेट, मोबाइल से होगा कनेक्ट, कीमत है बस इतनी। जी हाँ दोस्तों, बाइक ड्राइविंग के समय ज़्यादातर लोगों को मोबाइल फ़ोन पर बात करने और म्यूजिक सुनने की आदत होती है, लेकिन मोबाइल फ़ोन से हेडफोन को कनेक्ट कर बाइक ड्राइविंग के समय इस्तेमाल करना बहुत ही खतरनाक होता है, क्योंकि हेडफोन में नॉइस कैंसिलेशन फीचर होता है जो बाहर की आवाज़ को कानों तक पहुँचने नहीं। लेकिन अब बाजार में एक ऐसा हेलमेट आ चुका है जो कि आपको इन परेशानियों से पूरी तरह से निजात दिलाएगा। स्टील बर्ड ने एक स्पीकर वाला हेलमेट को बाजार में पेश किया है जो आसानी से आपके मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगा और इस हेलमेट में कंपनी ने इनबिल्ट स्पीकर दिया गया है और इसके अलावा इसमें हैंड्स फ्री कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। भारतीय बाजारों में steel bird S B A one H F की कीमत महज पच्चीस सौ निवासी रुपये रखी गई है और इस हेलमेट को बनाने में कंपनी को तकरीबन दो साल का समय लगा है। अगली खबर है, टिकटॉक के बाद अब पबजी का भी नंबर, पुलिस ने गूगल से पबजी बैन करने को हाँ दोस्तों, टिकटॉक बैन के बाद अब ऐसा लगता है कि अब पबजी का नंबर है।
को कहा।
यह भी एक फैक्ट है कि टिकटॉक से पहले भारत में कई जगहों पर पबजी बैन की मांग हुई थी और इसकी वही वजह है कि कुछ घटनाएं सामने आई है जिससे लोगों को लगता है कि इसे बैन हो जाना चाहिए। पबजी और टिकटॉक में एक चीज़ कॉमन है कि ये दोनों ही चीन के ऐप है और देश में तेजी से पॉपुलर हुए हैं। अभी ताज़ा मामला राजकोट का है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार राजकोट पुलिस ने गूगल को एक लेटर लिखा है जिसमें गूगल से रिक्वेस्ट की गई है कि वो पबजी मोबाइल को डाउनलोड होने से बैन कर दे। राजकोट पुलिस ने गूगल को फिलहाल राजकोट शहर में इसे बैन करने के लिए कहा है। अगली खबर है, लोकसभा चुनाव इलेक्शन 2019, पीएम मोदी के काफिले की तलाशी लेने वाले आईएएस अधिकारी को इलेक्शन कमीशन ने किया निलंबित। जी हां दोस्तों, ओडिशा के संबलपुर में पीएम मोदी के हेलीकॉप्टर की चेकिंग करने वाले आईएएस अधिकारी मोहम्मद मोहसिन को चुनाव आयोग ने बुधवार को निलंबित कर दिया। मोहसिन 1996 बैच के आईएएस अधिकारी है। वह संबलपुर लोकसभा क्षेत्र में सामान्य ऑब्जर्वर के तौर पर तैनात थे। चुनाव आयोग ने उन्हें ड्यूटी में लापरवाही बरतने के आरोप में निलंबित किया है। निलंबन आदेश में कहा गया है कि अधिकारी ने एसपीसी सुरक्षा प्राप्त व्यक्तियों के तयशुदा निर्देशों का पालन नहीं किया। दरअसल पीएम मोदी मंगलवार को संबलपुर के एक चुनावी रैली में पहुंचे थे और उस वक्त चुनाव आयोग के उस उड़न दस्ते की उन्होंने तलाशी ले ली थी। अगली खबर है, अखिलेश यादव ने आजमगढ़ से किया नामांकन, रैली में बोले वो चाय वाले हैं तो हम भी दूध वाले हैं। लोकसभा चुनाव 2019 में समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आजमगढ़ लोकसभा सीट से अपना नामांकन दाखिल किया और इस दौरान बीएसपी नेता सतीश चंद्र मिश्रा भी उनके साथ दिखे। और इसके बाद अखिलेश यादव ने आजमगढ़ में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए केंद्र की मोदी सरकार और योगी सरकार पर जमकर निशाना साधा। रैली में अखिलेश यादव ने कहा कि साल 2014 में आप लोगों ने चाय वाले पर विश्वास किया था, लेकिन चाय अच्छी नहीं बनी, क्योंकि बिना दूध के चाय अच्छी नहीं बनती। वो चाय वाले हैं तो हम भी दूध वाले हैं। अगली खबर है, बीजेपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में व्यक्ति ने फेंका जूता, जीवीएल नरसिम्हा राव बाल बाल बचे। लोकसभा चुनाव 2019 के दौरान लगातार प्रेस को सूचना देने की फहरिस्त में आज भी बीजेपी के मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी। इसी दौरान एक शख्स ने अचानक बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता जीवीएल नरसिम्हा राव और भूपेंद्र यादव पर जूता। पुलिस के सूत्रों के मुताबिक यह शख्स अपना नाम शक्ति भार्गव बता रहा है।
फेंक दिया।
इसका कहना है कि इसे प्रॉपर्टी में घाटा हुआ था, इसलिए ये परेशान था और ये सिर्फ खुद को हाईलाइट करना चाहता था। उसने बताया कि इसकी जीवीएल से कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है, सिर्फ मीडिया और चर्चा में आने के लिए इसने ये हरकत। और दोस्तों रुको रुको, हम यहाँ पर रोज जो है सामान्य ज्ञान के प्रश्न पूछते हैं और उन्हें पेटीएम कैश देते हैं।
की।
तो ऐसे में जो है विजेताओं के नाम 1 मई 2019 को प्रकाशित किए जाएंगे, यानी कि अगले महीने की 1 तारीख को विजेताओं के नाम प्रकाशित किए जाएंगे। अगली खबर है, बाइक और स्कूटर खरीदना हुआ महंगा, हीरो मोटोकॉर्प ने इतने रुपए तक बढ़ाए दाम। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी टू व्हीलर लेने के बारे में विचार करें तो आपके लिए एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। दरअसल हीरो मोटोकॉर्प ने अपने सभी प्रोडक्ट में हजार रुपए तक की बढ़ोतरी कर दी है। माना जा रहा है कि अन्य कंपनियां भी दाम बढ़ाने का ऐलान कर सकती है। अगली खबर पीएम मोदी गवर्नमेंट को लेकर निकल कर आ रही है। सरदार पटेल की प्रतिमा बनवाने का मकसद नेहरू का अनादर करना नहीं, पीएम मोदी।
जी हाँ
दोस्तों, गुजरात के अमरेली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बृहस्पतिवार को कहा कि गुजरात में सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का अनादर करने के लिए नहीं बनाई गई है। पीएम ने कहा कि यहाँ एक चुनावी रैली में उन्होंने कहा कि हालांकि कांग्रेस कहती है कि पटेल उनके नेता है, लेकिन पार्टी का कोई भी नेता अभी तक उनकी प्रतिमा देखने नहीं आया है। अगली खबर है, बजाज ने लॉन्च की छोटी कार 43 किलोमीटर का माइलेज देती है क्विड। जी हाँ दोस्तों, मध्यम वर्ग के लोगों के लिए खुशखबरी है जो छोटी कार सस्ती कीमत में खरीदने के बारे में विचार कर रहे हैं। दरअसल बजाज ऑटो ने टाटा नैनो से भी छोटी कार को लॉन्च किया है। देश की अग्रण्य वाहन निर्माता कंपनी बजाज ऑटो ने अपनी छोटी कार क्विड को लॉन्च कर दिया है और इस कार का ग्राहकों के बीच लंबे समय से इंतजार भी किया जा रहा था। बात करें क्विड की तो कंपनी ने पेट्रोल और सीएनजी दोनों वेरिएंट में इसको लॉन्च किया है। पेट्रोल वेरिएंट का एक शोरूम की प्राइस दो पॉइंट अड़तालीस लाख रुपए है, जबकि सीएनजी वेरिएंट की एक शोरूम की कीमत दो पॉइंट इठहत्तर लाख रुपए, यानी सीएनजी वेरिएंट पेट्रोल से तीस हजार रुपये महंगा होगा। अगली खबर है, मुफ्त कार चेकअप के लिए मारुति सुजुकी का समर कैंप 15 से 30 अप्रैल तक उठाए फायदा। तो इस ऑफर का फायदा उठाने के लिए आपको नज़दीकी मारुति सुजुकी के डीलर से संपर्क करना होगा और इसी के साथ में अगर आपका कोई परिजन अथवा मित्र मारुति सुजुकी की गाड़ी चलाता है तो उनको यह वीडियो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आज की अगली खबर है, नोटबंदी के बाद गई 50 लाख लोगों की नौकरियां, अब भी नहीं सुधरे हालात, रिपोर्ट। जी हाँ दोस्तों, अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी बेंगलुरु की ओर से जारी एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि साल 2016 से 2018 तक देश में 50 लाख लोगों की नौकरियाँ चली गई है। अगली खबर है, जियो यूजर के लिए एक और खुशखबरी, फ्लाइट में कर पाएंगे इंटरनेट का इस्तेमाल। जी हाँ दोस्तों, रिलायंस जियो इन्फोकॉम जल्दी इन फ्लाइट कनेक्टिविटी उपलब्ध करवाएगा और इसके लिए कंपनी ने टेलीकॉम डिपार्टमेंट में लाइसेंस को लेकर प्रस्ताव दिया है और यह सेवा मिलने के बाद में सेवा प्रदाता भारतीय अंतर्राष्ट्रीय एयरलाइंस में डेटा और कनेक्टिविटी उपलब्ध करवाएगा। जियो के अलावा डॉट को भी कुछ अन्य एप्लीकेशन मिली है। लाइन में लगने का झंझट खत्म, इस बैंक ने शुरू की घर बैठे मोबाइल पर अकाउंट खोलने की सुविधा। दरअसल आईडीबीआई बैंक ने बचत खाता यानी कि सेविंग अकाउंट खोलने तथा उसे चालू करने में उपभोक्ताओं की मदद के लिए मोबाइल और वेब आधारित नई सेवा शुरू की है। बैंक ने सोमवार को जारी एक बयान में कहा कि इसके जरिए उपभोक्ता आधार ई केवाईसी और क्यूआर कोड पद्धति के जरिए अपना खाता खोल सकेंगे और उसे एक्टिवेट भी कर सकते हैं। बैंक ने कहा कि इससे कागजी काम से छुटकारा मिलेगा और इसके जरिए बैंक खाता चंद मिनटों में ही सक्रिय हो जाएगा और उपभोक्ताओं को बेहतर अनुभव भी मिलेगा। तो ये तो दोस्तों काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि आपको आईडीबीआई बैंक में खाता खुलवाने के लिए बैंक के धक्के खाने की ज़रूरत नहीं है। आप मोबाइल से घर बैठे खाता खुलवा सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट ऑनलाइन वेरिफिकेशन भी करवा सकते हैं। हालांकि आपको एटीएम और पासबुक के लिए बैंक में संपर्क करना होगा। ओके, तो हमने आपको पहले ही कहा था कि सोने और चांदी खरीदने वालों के लिए एक बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही थी, तो चलिए जानते हैं, लेकिन इससे पहले जान लेते हैं आज के सोना और चांदी के भाव। सस्ता सोना खरीदने का मौका, सोने की कीमतों में बड़ी गिरावट, जाने 10 ग्राम का भाव। जी हाँ दोस्तों, जो लोग सोना चांदी खरीदने के बारे में विचार कर रहे थे उनके लिए एक सुनहरा मौका निकल कर आ रहा है। दरअसल सोने के भाव में आज बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। सोने के भाव पिछले साल 31 दिसंबर 2018 के बाद में यह निचला स्तर है, तो ऐसे में सोना खरीदने के लिए एक सुनहरा मौका साबित हो सकता है। तो चलिए जानते हैं सोना चांदी के आज के ताजा भाव। बात करें सोने के भाव की तो घरेलू बाजार में गुरुवार को सोने का भाव चार सौ पाँच रुपये सस्ता होकर बत्तीस हज़ार तीन सौ पचासी रुपये प्रति दस ग्राम पर आ गया। इंडस्ट्रियल और सिक्का मैन्युफैक्चरिंग की मांग घटने से चांदी भी एक सौ चार रुपये टूटकर अड़तीस हज़ार दो सौ छियालीस रुपये प्रति किलोग्राम के भाव पर रह गई।
अगली खबर है, दुनिया के सबसे बड़े फंड ने कुछ ही घंटों में बेचा चार टन सोना, अब इतने रुपए तक हो सकता है सस्ता। जी हाँ दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़े एक्सचेंज ट्रेडेड फंड यानी कि ईटीएफ ने ओपन मार्केट में तीन पॉइंट बयासी टन सोने की बिकवाली की और इस बिकवाली के बाद एसपीडीआर की होल्डिंग छह महीने के निचले स्तर पर आ गई। इसलिए अब माना जा रहा है कि सेफ इन्वेस्टमेंट डिमांड के चलते सोने में आई तेजी थम सकती है। और आप सभी के लिए अच्छी खबर यह है कि एक्सपर्ट का मानना है कि सोने की कीमतों में आगे भी गिरावट आ सकती है। सराफा बाजार में कीमतें बत्तीस हजार रुपये प्रति दस ग्राम के नीचे जाने की पूरी उम्मीद है। ओके दोस्तों, यह थी कुछ मुख्य समाचार की काम की खबरें। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, तो आज का सामान्य ज्ञान का प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज में कुल कितने रंग हैं? आपको जवाब कमेंट करके बताना है। इस वीडियो को लाइक करना है। सही जवाब देने वाले विजेताओं के नाम रैंडमली सिलेक्ट किए जाएंगे और यहाँ पर प्रकाशित किए जाएंगे और आप जीत सकते हैं पाँच सौ रुपये का पेटीएम कैश। तो जवाब दे दीजिए और इसी के साथ में विजेताओं के नाम एक मई दो हज़ार उन्नीस को प्रकाशित भी किए जाएंगे। धन्यवाद।